सीए सुमित मेहता के होते हुए हमारी जनता WhatsApp Community kya hai इसका जवाब अभी तक ढूंढ रही है। ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है साहब। इसलिए आज की वीडियो डेडिकेटेडली है WhatsApp Community के ऊपर। कैसे community बनानी है, ये ग्रुप और चैनल से कैसे डिफरेंट है, इसमें ऐसे क्या खास फीचर्स है, ये सब कुछ हम आज कवर करेंगे। मेरा नाम है सीए सुमित मेहता और ये है classplus का यूट्यूब चैनल। सबसे पहले सीखते हैं कि WhatsApp community बनानी कैसे है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो आपको चाहिए सबसे पहले अपना फ़ोन, एंड्रॉयड, आईओएस कुछ भी हो, दोनों चलेंगे, देख सकते हो आप, ठीक है। आप whatsapp खोलोगे तो नीचे आपको कम्युनिटीज़ का ऑप्शन दिखेगा। इसमें न्यू कम्युनिटीज़ पे क्लिक कीजिए, फिर गेट स्टार्टेड पर, और अब अपने community का नाम और डिस्क्रिप्शन डालिए, और जो बॉटम राइट में आपको एरो दिख रहा है ना, उस पर क्लिक कर दीजिए। लो भाई, ये तो बन गई आपकी community, हो गई तैयार। लेकिन ये सब तो आपको पता था। अब हम जानते हैं कि इसको चलाना कैसे है और इसमें क्या ऐसे सबसे बेस्ट फीचर्स हैं, इसके बारे में हम ये वीडियो बना रहे हैं। इंपॉर्टेंट फीचर्स टू रिमेंबर, ठीक है। सबसे पहली बात, community में ना आपको ऑप्शंस है कि आप इंडिविजुअली भी ऐड कर सकते हो लोगों को, और तो और ग्रुप्स पे भी लोगों को ऐड कर सकते हो। लेकिन दो ग्रुप्स आपको इसके अंदर ऑलरेडी प्रीमेड मिलते हैं, ठीक है। There is a separate announcement group, जहां पे जो भी आप मैसेज डालोगे हर एक मेंबर के पास, हर एक ग्रुप के पास वो मैसेजेस जाएंगे, लेकिन उस पर वो रिप्लाई नहीं कर पाएंगे, लेकिन रिएक्ट कर पाएंगे, रिएक्ट कर पाएंगे आपके मैसेजेस पर। और अगर आप कोई पोल डालते हो तो उस पर वो वोट भी कर पाएंगे। जो दूसरा प्रीमेड ग्रुप उनको मिलता है उसको बोलते हैं जनरल, ठीक है। यहाँ पे सब लोग आपस में एक दूसरे से बात कर पाते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि कोई भी मैसेज डाल रहा है तो सब कोई, हर कोई कर पा रहा है मैसेजेस, यहाँ पे कम्युनिकेट एक दूसरे से वो कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमेशा तो होगा नहीं कि आपको ऐसे मैसेजेस डालने होंगे जो पूरी community के साथ कम्युनिकेट करना हो। हो सकता है आपको एक ग्रुप, let's say कि एक बैच के साथ कम्युनिकेट करना है, तो बैच दो तीन चार जितने भी है वो तो स्पैम हो जाएंगे, उनको भेजने का फ़ायदा नहीं। तो आप एक काम कीजिए, कुछ नहीं है, आप अपने ग्रुप को जो ऊपर प्रोफाइल सेक्शन है उसको खोलिए, उसमें आपको बहुत सारे ग्रुप दिख जाएंगे जो भी एडेड है। उसमें जिस भी ग्रुप के साथ आपको कम्युनिकेट करना है उसको खोलिए और वहाँ पे फोटोज़, वीडियोज़, पोस्ट, टेक्स्ट जो भेजना है बिंदास भेजिए। एक और बहुत ही बढ़िया फीचर्स के बारे में बताऊँ, WhatsApp community में you can have a video call of up to thirty two people together. Total पाँच हज़ार मेंबर्स ऐड हो सकते हैं WhatsApp community पर। और सिक्योरिटी की चिंता मत कीजिए, WhatsApp keeps all your data secure and encrypted. End to end encryption का मतलब यही होता है कि जिस भी तरह के जैसे कॉल्स, whatsapp, जो कुछ भी आप भेजते हैं, जिसके साथ भी आप आदान प्रदान कर रहे हैं ना, वो टोटली एनक्रिप्टेड रहता है। अगर हैकर ने रास्ते में उसे हैक करने की कोशिश भी करी तो वो समझ ही नहीं पाएगा। तो ईज ऑफ एक्सेस, सिक्योरिटी और अपने सारे बैचेस या क्लासेस को एक ही साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर मैनेज करना, दिस इज ट्रूली ग्रेट. और अगर आप whatsapp marketing नहीं कर रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि देखिए, आप इंस्टाग्राम, फेसबुक जो कुछ भी चलाते हो उसमें सबसे ज़्यादा क्या चलाते हो? whatsapp चलाते हो ना। तो how it is different from WhatsApp groups and channels, वैसे हमने इसके बारे में एक अलग से वीडियो बना रखी है, आई बटन पे जाके क्लिक करके देख लीजिए, लेकिन एक रिफ्रेशर मैं आपको दे देता हूँ।
चैनल पर वन वे मैसेज होता है, जैसे ब्रॉडकास्ट करते हो आप मैसेजेस को। ग्रुप पर टू वे कम्युनिकेशन होता है, लेकिन कम्युनिटीज़ के अंदर दोनों चीज़ें होती है। जैसे मैंने आपको बताया, दो ग्रुप बन जाते हैं, एक अनाउंसमेंट ग्रुप जहाँ पे आप मैसेजेस भेजते हो, जनरल ग्रुप जहाँ पे लोग आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं। ग्रुप में बस एक हज़ार चौबीस पार्टिसिपेंट्स होते हैं, कम्युनिटीज़ में पाँच हज़ार होते हैं और Channels में अनलिमिटेड होते हैं। classplus का भी चैनल है, जैसे कि हम जहाँ पे हम बहुत बढ़िया बढ़िया कंटेंट डालते हैं, आप देख सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस पर जाके ज्वाइन कर लो, अगर नहीं किया तो सारी क्रिएटर रिलेटेड प्रॉब्लम्स हम सॉल्व कर देंगे। बाकी तीनों में ही एडमिन कंट्रोल होते हैं, वो मेंबर्स ऐड एंड रिमूव कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं। बेसिकली अगर आपको एक बैच को whatsapp पर लाना तो whatsapp group, अगर आपको अपने सारे बैचेस को तो whatsapp पर लाना है बट उन्हें मिक्स नहीं करना तो whatsapp community. और अगर आपको अपने सारे स्टूडेंट्स को सभी बैचेस और कोर्सेज के एक whatsapp पर लाना है, ठीक है, तो WhatsApp channel. समझ गए आप? ग्रुप पर सिर्फ बातें हो सकती है, चैनल पर सिर्फ एडमिन मैसेजेस कर सकते हैं ब्रॉडकास्ट को, और कम्युनिटीज़ में दोनों कर सकते हैं। तो ये है कम्युनिटीज़ का फ़ायदा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको अभी भी अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट में हमसे सवाल पूछ लीजिए। मैं, शोभिक, जीतू और सचिन जी, हम सारे आपके लिए बढ़िया बढ़िया कंटेंट लाते रहेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। बाकी सब फर्स्ट क्लास है।